प्रिय दर्शकों, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel Adhyatmaurjyotish में। मैं हूं आप सभी के साथ देवभूमि ऋषिकेश उत्तराखंड से Acharyaashish, और फटाफट कर लेते हैं आज के विषय पर बात। हम लोग बात करेंगे आज ज्योतिष के कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को लेकर के, और मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि कैसे आप खुद कुंडली प्रेडिक्ट कर सकते हैं। आप अपनी कुंडली हो या अपने बच्चों की कुंडली हो या अपने किसी इष्ट मित्र की कुंडली, प्रथम दृष्टया आप उस कुंडली का फलादेश करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। मैं यहाँ इसी चर्चा को प्रारंभ करूंगा। यदि आप नए दर्शक हैं तो फटाफट चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन साथ में प्रेस कर लें और समय समय पर आप ऐसी जानकारियां आपको प्राप्त हो तो आप चैनल बने रहें। सबसे पहले हम ज्योतिष की बात करें तो ज्योतिष एक अथाह सागर है। हम स्वयं 20-22 वर्षों की इस यात्रा में अपने आप को ज्योतिष की कुछ मणि हम लोग लेकर के, कुछ तिनके लेकर के, कुछ सार भाग लेकर के आगे बढ़ रहे हैं और प्रयास कर रहे हैं। लेकिन ये भी नहीं कहा जा सकता कि ज्योतिष इतना जटिल है, इतना कठिन है कि आप इसको समझ ही नहीं सकते हैं, या फिर ज्योतिष को इतना सरल भी नहीं कहा जा सकता कि हमको 1-2 महीने का कोर्स कर लें और हम अपने आप को एस्ट्रोलॉजर मान लें। दोनों ही बातें हैं। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि हम इतने उदासीन हो जाएं कि हम समझे ज्योतिष हमारे पल्ले ही नहीं पड़ेगी। मैं आपको कुछ यहां पर टिप्स बताने वाला हूं आज ज्योतिष के। ज्योतिष का फलादेश, मैथ अलग पक्ष है इसका, गणित अलग पक्ष है, क्योंकि गणित में कुछ सूत्र हैं और उसी सूत्रों के पर आधारित जो है आप यदि जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, मान लो हमें इष्टकाल निकालना है तो इष्टकाल के जैसे 3 नियम उदाहरण के तौर पर, अगर हमें जन्म कुंडली बनानी है और हमें इष्टकाल साधन करना है तो उसके लिए 3 नियम है कि बच्चे का जन्म कब हुआ है, इष्ट साधन हमें करना है, इष्टकाल निकालना है, बच्चे का जन्म कब हुआ, तो उसमें 3 नियम है, क्योंकि बच्चे इसी 3 नियम में से एक नियम पर जो है आधारित उसका जन्म होगा। यदि रात्रि के 12 बजे से लेकर, बड़े ध्यान से समझेंगे, आज का जो विषय है बड़ा रोचक भी रहेगा और दिलचस्प भी रहेगा। मैं एक चीज और यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ, आज की जो कुंडली रहेगी मैं उसमें अंतिम में आपको एक प्रश्न करूंगा और उस प्रश्न का सही सटीक जवाब देने वाले, कोई बहुत प्रश्न टेढ़ा नहीं होगा, सरल होगा और इसी वीडियो से संबंधित होगा। उसी छोटी सी वीडियो का, इस वीडियो के अंत में मैं आपको इसी वीडियो से संबंधित एक छोटा सा प्रश्न करूंगा, उसका सटीक जो उत्तर देंगे उनका प्रश्न जो है अगली वीडियो में लिया जाएगा और उसका उत्तर आपको बताया जाएगा। आप समझ रहे होंगे। कोई भी एक प्रश्न जो इस वीडियो से संबंधित होगा वो छोटा सा प्रश्न मैं आपके साथ रखूंगा और आने वाले वीडियोस में मैं उसका उत्तर दूंगा। तो यहां पर हम लोग चर्चा करेंगे कि जब हम जन्म कुंडली का विश्लेषण कर रहे होंगे, जब हम जन्म कुंडली का विश्लेषण हमें करना है तो हमें किन किन पहलुओं पर चर्चा हमें ध्यान देना चाहिए, क्या उस पर चर्चा होंगी। जन्म कुंडली का मैं हमेशा से जैसे कहता हूं कि तीन ही आधार होते हैं। कई बार हम लोग सर्च करते हैं कि जन्म कुंडली में पहले घर में सूर्य हो तो क्या फल होगा। ठीक है, पहले घर में सूर्य होगा उसका फल होगा, लेकिन किस राशि में बैठे होंगे तो उसके आधार पर फल होगा। और सिर्फ सूर्य पहले घर में बैठे उसी का फलादेश हो जाए संभव नहीं है। हमें यह भी देखना होगा कि पहले घर में सूर्य बैठे हैं, किस स्थिति में बैठे हैं, पोजीशन क्या है, वहां पर उच्च के बैठे हैं, नीच के बैठे हैं, स्वग्रही होकर के बैठे हैं, अपनी मूल त्रिकोण राशि में हैं, ठीक है ना, उस पर किस ग्रह की दृष्टि है, कहां किस ग्रह के साथ में युति हो रही है। तो बहुत सारे ऐसे पॉइंट हैं जिन पर हमें विचार करना चाहिए। लेकिन विषय लंबा ना हो, विषयांतर आप ना हो जाएं, मैं फोकस इसलिए पॉइंट पर करूंगा। बड़े धैर्य से आप समझें और तभी आपको बात समझ भी आएगी। उदाहरण के तौर पर हमने मान लिया कि लग्न में सूर्य है, लेकिन सूर्य यहां पर मेष राशि के होंगे तो उच्च के हो जाएंगे। लेकिन सूर्य के साथ यदि राहु बैठे हैं तो जहां उच्च का फल और लग्न का फल मिलना था वहां राहु इसको ग्रहण कर देगा। समझ रहे हैं? या शनि साथ में बैठ जाए, या शनि की सातवीं या 10वीं या तीसरी दृष्टि पड़े तो कि पूर्ण दृष्टि होगी शनि की, तो ऐसी स्थिति में उस फल पर इसका प्रभाव पड़ेगा। जहां सकारात्मक चरम उत्कर्ष पे था, जहां उसका 100% आपको मिलने वाला था, वहां वो इसमें न्यूनता लाएगा। अब किस चीज में लाएगा, कब लाएगा, वो विषय थोड़ा अलग हट करके, लेकिन मैं आने वाले वीडियोस में आपको इसकी जानकारी दूंगा। अभी हम पहली कक्षा में फर्स्ट लेसन में हम ये पढ़ लें कि हम इसका आधार क्या लेकर चलें। बहुत सारे लोगों का एक प्रश्न भी था कि जो है आप हमें इस प्रकार से समझाएं ताकि हम इसको समझें। Adhyatmaurjyotish के जितने दर्शक हैं, मैं सबसे एक पोल के जरिए ये भी जानना चाह रहा हूं कि आप चैनल पर किस प्रकार की वीडियोस देखना पसंद करेंगे। आप Astrology की वीडियो देखना पसंद करेंगे या फिर वास्तु या मुहूर्त आदि की वीडियोस आपके लिए ज्यादा बनाई जाएं, या फिर अन्य चीजों की हम लोग ज्यादा चर्चा करें। साथ ही बहुत सारे दर्शकों राशिफल को लेकर भी चर्चा थी कि राशिफल हमारे लिए दैनिक रूप से लेकर आया जाए। मैं मासिक राशिफल तो आपको अभी तक उपलब्ध करा रहा हूं, दैनिक के लिए मैं विचार कर रहा हूं। यदि आप में से भी कोई दर्शक चाहते हैं कि मैं नियमित रूप से आपके दैनिक राशिफल भी लेकर आऊं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं।
तो दर्शकों, यहां पर जन्म कुंडली, जो कि जिस समय बच्चा जन्म लेता है उस समय का जो छायांकन है, जो खींची हुई पिक्चर है, वही जन्म कुंडली होती है। बड़े ध्यान से आप इसको समझें। जिस समय बच्चा जन्म लेता है उस समय की आकाश मंडल पर यानी सौर मंडल पर ग्रहों की स्थिति क्या क्या है, वही खींची हुई पिक्चर जन्म कुंडली होती है। स्पष्ट हो गया होगा आपको। अब उसके बाद दूसरी चीज आती है महादशाएं। वर्तमान में कौन सी दशा आपकी चल रही है, उसके आधार पर हम फल कर सकते हैं। और तीसरी चीज महत्वपूर्ण, ग्रह गोचर की स्थितियां। इसीलिए मैं ग्रह गोचर की वीडियोस आपके लिए लेकर आता हूं। कौन सा ग्रह मार्गी हो रहा है, कौन सा वक्री हो रहा है, उसका फल क्या होगा। जैसे इस महीने खास है, बुध मार्गी हुए हैं, बृहस्पति वक्री होकर के आए हैं, शुक्र का राशि परिवर्तन हुआ है। तो ये सभी चीजें अपने आप में बहुत मायने रखती हैं, बड़ा महत्वपूर्ण होती हैं और केवल आप पर ही नहीं, समस्त चराचर जगत पर इसका प्रभाव पड़ता है। क्योंकि आकाश मंडल या ये जो आकाशीय पिंड है, यहां जो ग्रह नक्षत्र है उनका प्रभाव किसी व्यक्तिगत एक मनुष्य पर तो पड़ने वाला नहीं है, सभी पर इसका प्रभाव पड़ेगा। पृथ्वी पर जो भी रह रहे हैं उन सब पर पड़ेगा। केवल मनुष्यों पर पड़े ऐसा नहीं, जीव जंतुओं पर पड़े नहीं, वनस्पतियों तक पर प्रभाव, भूखंड पर तक प्रभाव पड़ता है। अब आप समझ सकते हैं इसकी ताकत को, इसकी क्षमता को, या इस घटनाओं के प्रभाव को। तो 3 पॉइंट मैंने आपको बताया, कौन कौन से? एक तो ग्रह गोचर की स्थिति, दूसरा यहां पर विंशोत्तरी महादशाएं, जिसमें विंशोत्तरी महादशा भी है और उसके साथ साथ योगिनी महादशा। मैं दोनों को लेकर वीडियोस बना चुका हूं, विंशोत्तरी महादशा, अंतर्दशा, और उसमें मैंने आपको समझाया है कि आपको ये फल कैसे मिलेंगे। आप उन वीडियोस को देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक प्राप्त हो जाएंगे और आप चैनल में अंदर जाकर भी देख सकते हैं, अबाउट में या फिर प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। तो दर्शकों, यहां पर कुल मिलाकर 3 आधार हैं। अब आप जब कुंडली का फलादेश आप करेंगे, समझे, तो उस समय आप कैसे करेंगे? सबसे पहले हमें जन्म कुंडली तैयार कर लेनी है, या आपकी कुंडली है तो आप उसको खुद देखें। जो फर्स्ट हाउस होता है उसे हम लग्न कहते हैं।
क्या कहते हैं? लग्न। अब हमें फॉर एग्जाम्पल अपने लग्न के बारे में हमें विचार करना है। लग्न से हम क्या क्या विचार कर सकते हैं? लग्न को तन भाव भी कहते हैं। ज्योतिष का एक नाम और तन भाव, यानी आपके तन से संबंधित जो भी हमें विचार करना होगा वो हमें फर्स्ट हाउस से करना होगा। इसी को कहते हैं तन भाव। और तन भाव का जब विचार हमें करना होगा तो हमें शरीर के सौंदर्य का हो या फिर शरीर के बाह्य आवरण का हो या फिर आपके स्वभाव की बात हो, ये तमाम विचार हम लग्न से करेंगे। आप स्वस्थ हैं या अस्वस्थ हैं, अगर कोई जीवन में स्वास्थ्य को लेकर के कोई बाधा है तो कौन सी दशा में आएगी, कब आएगी, कैसे आएगी, ये सारी बातें हम लग्न से देखेंगे। और उदाहरण आज हम सिर्फ लग्न का ही ले रहे हैं। मान लिया जाए कि आपकी जन्म कुंडली का जो लग्न है, फर्स्ट हाउस है, वहां पर एक लिखा हुआ है। एक का मतलब हुआ मंगल, यानी मेष राशि, और मेष का लॉर्ड क्या हुआ? मंगल। एक लिखा हुआ मतलब मेष राशि वहां पर ही, और मेष का स्वामी मंगल है, और मंगल कहां बैठा हुआ है? उदाहरण के तौर पर हमने मान लिया कि हमारा मंगल चतुर्थ भाव में बैठा हुआ है। अब यूं तो देखा जाए तो हमारा लग्नेश जो है चतुर्थ भाव में बैठ गया, लेकिन वहां पर कर्क राशि होगी और कर्क में मंगल नीच के हो जाते हैं। अब आप इसको बहुत ध्यान से समझेंगे। चौथे घर में अगर वो मंगल अगर उच्च का होता, वृश्चिक में बैठ जाए आठवें घर में, तो यहां पर लग्नेश आपका वृश्चिक राशि में बैठे हुए, स्वगृह में बैठे हुए हैं, लेकिन अष्टम हाउस में बैठ गए। और अगर चतुर्थ भाव में बैठे हैं और वहां पर अगर कर्क राशि है तो नीच के बैठ गए, तो उसके फल में न्यूनता आ जाएगी। अब उससे संबंधित जो हमें विचार करना होगा कि हमारा तन की स्वस्थता मान लिया जाए या तन की कांति को मान लिया जाए या शरीर का कोई भी विचार हमें पाठ करना है तो उस पर कहीं ना कहीं नीच मंगल का प्रभाव रहेगा। अगर वही मंगल दसम भाव में बैठ जाए तो दसम भाव में मंगल कारक भी माने जाते हैं। दसम भाव में मंगल कारक भी माने जाते हैं, उत्तम माने जाते हैं दसम मंगल को। और लग्नेश बनकर के दसम बैठे यानी बहुत उत्तम हो गया।
तो ये यहां पर श्रेष्ठ फल प्रदाता होगा। तो इसी प्रकार से अब हमें एक पक्ष तो हमारा ये हो गया इसको फलादेश करने का। इसी तरह से हम 12 भावों का फलादेश कर सकते हैं और 9 ग्रहों का फलादेश हम कर सकते हैं। उनके बारे में हम जान सकते हैं कि कहां बैठा हुआ, उच्च में बैठा हुआ या आपका लग्नेश के बाद हम धनेश की बात कर लें, फॉर एग्जाम्पल हम दूसरे भाव की बात कर लेते हैं। अब हम धन के मामले में बात करेंगे, कुटुंब के बारे में यानी हम बात कर रहे हैं, या पैतृक धन के बारे में हम बात कर रहे हैं, तो उसको हम जब विचार करेंगे तो हमें उस भाव के मालिक को देखना है, उसकी स्थिति क्या है, कौन से भाव में बैठा हुआ है, कौन से राशि में बैठे हुए हैं और कहां कहां किससे दृष्टि या युत है, यानी किसकी दृष्टि वहां पड़ रही है, कौन से ग्रह की, और कौन सा ग्रह साथ में बैठा हुआ है, युति बने उसका साथ जो दे रहा है, तो ये हमें बहुत महत्वपूर्ण है। और इसके साथ साथ जब उसकी दशा आएगी, हम उदाहरण मंगल का ले रहे थे, लग्नेश का ले रहे थे, लग्नेश कहां बैठा हुआ ये हमने विचार किया, और लग्न उस लग्नेश की दशा जब आएगी तो उससे संबंधित शुभ या अशुभ जो भी फल उसका बन रहा है वो हमें मिलेगा। उसके अलावा एक महत्वपूर्ण चीज कि जब गोचर में मंगल का परिवर्तन होगा, मंगल गोचर में चाहे राशि परिवर्तन करें या किसी के साथ में युति बनाएं, उस समय उस मंगल की जो पोजीशन रहेगी उसके आधार पर भी शुभाशुभ परिणाम हो। तो यही जो है जन्म कुंडली के फलादेश का आधार है, इसके अलावा और कुछ नहीं। उसके बाद कई बार नवमांश का इशू लोग बना लेते हैं, तो नवमांश पर मैं चर्चा कर चुका हूं और आने वाली वीडियोस में मैं नवमांश के बारे में आपको बताऊंगा और विस्तार से। तो दर्शकों, आज यहां पर जो है जो प्रश्न था हम उसको यहां पर पूछेंगे कि आज इस वीडियोस में आपने कौन सा वीडियोस में आपको क्या जानकारी दी, उससे संबंधित एक प्रश्न जो मैं आपको यहां पूछूंगा और अगले इस कार्यक्रम में मैं उसका उत्तर आपको दूंगा। जो लगातार हमारे दर्शक हैं Adhyatmaurjyotish का, वो इसका विशेष लाभ ले सकते हैं और उनका जो सही उत्तर इसको इस कार्यक्रम में देगा उसके प्रश्न को हम जो कमेंट में आप प्रश्न करेंगे, आप कोई भी प्रश्न आप कर सकते हैं, अपने फ्यूचर के बारे में, एजुकेशन के बारे में, मैरिज के बारे में, जॉब के बारे में, उस प्रश्न का अगले कार्यक्रम में आपको उत्तर दिया जाएगा। आज हम पिछले कार्यक्रम में जिन्होंने हमें प्रश्न किया था, सुधांशु शर्मा जी, उनका प्रश्न था कि मेरा भाग्योदय कब होगा। आपकी कुंडली के आधार पर जो आपका भाग्योदय हमने यहां पर देखा, इस आधार पर आपका भाग्योदय 28वें वर्ष में होगा।
आपको उपाय क्या करना है, आप सिर्फ और सिर्फ अपने जीवन में सुबह ऋण मोचन मंगल का पाठ करें और शाम को हनुमान चालीसा का पाठ करें। आपका भाग्योदय बहुत ही श्रेष्ठ, आप इसका फल लेंगे। 28 के बाद आप पीछे मुड़कर नहीं देखेंगे। अभी थोड़ा समय संघर्ष का चल रहा है, उसके बाद आप कहीं पीछे मुड़ने वाले नहीं हैं और अपने जीवन में बहुत तरक्कियों को आप प्राप्त करने वाले हैं। अब आज का प्रश्न की हम बात कर लेते हैं। आज का प्रश्न रहेगा कि जन्म कुंडली का फलादेश करने के कौन से 3 आधार हैं जिस पर हमने इस वीडियो में चर्चा की है। जो दर्शक इसका सही और सटीक जवाब देंगे उनको अगले कार्यक्रम में उनका प्रश्न लिया जाएगा और निःशुल्क उनके प्रश्नों को उत्तर दिया जाएगा। आप सभी बने रहे हमारे साथ Adhyatmaurjyotish के तमाम वीडियो के साथ। आप सभी का अगली वीडियो आने तक आप इजाजत दीजिए। धन्यवाद।